हेलो दोस्तों स्वागत है आपका वाइपर मुवी एक्स्प्लेंड चैनल पर और आज हम देखेंगे वन पीस सीरीज के एपिसोड नमबर दो को इसके पहले एपिसोड की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी एपिसोड की शुरुवात होती है दस साल पहले लूफी के बचपन से जो की अपनी नई पावर की प्रेक्टिस कर रहा था माकीनों उसे बताती है कि डेविल फ्रूट खाने से उसे सूपर पावर तो मिल गई है लेकिन लूफी अब कभी टैर नहीं सकता जो की डेविल फ्रूट खाने का बहुत बड़ा नुकसान है तभी वहाँ शैंक्स आ जाता है और लूफी उसके पीछे पढ़ जाता है क्योंकि उसे तो शैंक्स की टोली का मेंबर बनना था तभी लूफी को पता चलता है कि शैंक्स अब गाउं छोड़ कर जा रहा है और अब वो वापिस कभी नहीं आएगा ये जानकर लूफी उदास हो जाता है कहानी वापिस प्रेजेंट में आती है नामी उस लूखर को खोलने की कोशिश कर रही थी और लूफी के काफी डिस्टरब करने पर भी नामी उस लूखर को खोल देती है लॉकर में Grand Line का नक्षा था जिसकी उन्हें तलाश थी लेकिन लूफी को Grand Line के बारे में कुछ भी नहीं पता था इसलिए नामी उसे समझाती है कि पूरी दुनिया को चार पार्ट्स में डिवाइट किया गया है इस्ट ब्लू, वेस्ट ब्लू, नॉर्थ ब्लू और साउथ ब्लू इस समुद्र के बीच में एक लंबी सी जमीन है जिसे Red Line कहते हैं और साइड वाली लाइन को Grand Line कहते हैं जहां पर गोल्ड रॉजर का वो खजाना चिपा हुआ है पर नामी के हिसाब से कोई खजाना है ही नहीं क्योंकि अगर होता तो अब तक किसी न किसी को मिल गया होता तभी उनकी शिप पर दूसरे पाइरेट्स हमला कर देते हैं पाइरेट्स पूरी शिप पर बेहोश कर देने वाली गैस छोड़ देते हैं जिससे लूफी की पूरी टोली बेहोश हो जाती है लेकिन बेहोश होने से ठीक पहले लूफी ग्रेंड लाइन के नक्षे को निगल कर अपने पेट में छुपा लेता है जैसे ही टोली को होश आता है वो लोग खुद को एक सरकस के बीच में पाते हैं जहां कर रिंग मास्टर है बगी दे क्लाउन सरकस में कई सारे लोगों को कैद करके रखा गया था जिन्हें जबरदस्ती ओडियंस बनाकर सरकस शो दिखाया जाता है बगी उन्हें बताता है कि खुद उसे भी ग्रेंड लाइन के नक्षे की तलाश है और जिस काम को वो कई सालों से नहीं कर पाया वो काम तीन नौ सिखियों ने कर दिया इसलिए गुसे में बगी उनसे ग्रेंड लाइन का नक्षा मांगता है अब नामी खुद अपनी जान बचाने का सोचती है वो लूफी की हैट को हवा में उच्छाल देती है जो कि लूफी को अपनी जान से जादा प्यारी है लूफी के लोग आकर नामी को फिर से पकड़ लेते हैं इसके बाद हम देखते हैं कॉबी को कॉबी मरीन्स में भरती हो चुका है उसके पहले दिन ही शेहर में वाइस एड्मिरल गार पाता है जिसने गोल्ड रॉजर को पकड़ा था गार पियाँ पर नक्षे की चोरी की खबर सुन कर आया था दूसरी तरफ जोरो और नामी को एक कमरे में बान दिया जाता है नामी अपने पिंजरे के ताले को खोलने की कोशिश करती है वहीं इधर बगी लूफी के हाथ पैर खीच कर उसे टॉर्चर करता है ताकि लूफी उसे ग्रैंड लाइन का नक्षा दे दे क्योंकि कि वह लूफी के किसी काम का नहीं है लेकिन लूफी उसका मजाक उडाता है जिससे घुसा होकर बगी लूफी की टोपी निकाल लेता है और बगी पहचान जाता है कि ये टोपी तो शैंक्स की है असल में बगी और शैंक्स पहले एक ही टोली में हुआ करते थे लेकिन फिर ने बगी को धोखा दे दिया जिससे बगी अब शैंक से नफरत करता है बगी अब ओडियंस में से एक बच्चे को उठा कर उसे मारने की धमकी देता है लूफी जो की अब बहुत गुस्से में था वो रसियों से अपने हाथ निकाल कर बगी से लडने के लिए तैयार हो जाता ह लूफी अपने सिर्फ एक ही पंच से बगी की गरदन उसके धर से अलग कर देता है लेकिन बगी मरा नहीं था अब हमें पता चलता है कि बगी ने भी एक डेविल फ्रूट खाया है चौप चौप फ्रूट जिससे बगी अपने बॉडी पार्ट्स को जब चाहे तब अलग क कर सकता है और उसे कोई नहीं काट सकता लूफी ये देखकर हैरान था तभी बगी फिर से बेहोशी वाली गैस से लूफी को बेहोश कर देता है दूसरी तरफ नामी लॉक खोलने की कोशिश कर रही थी कि तभी वहां बगी का राइट हैंड कबाजी आ जाता है कई साल पहले जोरो ने कबाजी के भाई को बाउंटी के लिए मार डाला था लेकिन जोरो को कबाजी या उसका भाई याद तक नहीं था जिससे कबाजी और घुसा हो जाता है और जोरो की तरफ घुमा कर चाकू फैकने लगता है शेल्स टाउन में गार्प कौबी को आफिस में बुला कर पूश्ताच करते हैं क्योंकि गार्प को कौबी पर शक था और उसे लूफी के साथ बार में देखा भी गया था कौबी अब सब कुछ सच सच बता देता है कि कैसे लूफी ने अलवीडा से उसकी जान बचाई थी इसलिए कौबी ने लूफी का चोरी में साथ दिया लेकिन कौबी को हमेशा से एक मरीन बनना था इसलिए वो लूफी के साथ नहीं गया कौबी की सचाई और इमानदारी से गार्प खुश होता है और कहता है कि हम मिलकर इस लूफी को पकड़ेंगे इधर लूफी को एक ग्लास टैंक में होश आता है जो की धीरे धीरे समुद्री पा पाइरेट्स का राजा बन जाएगा लेकिन लूफी साफ मना कर देता है तो बगी पानी की स्पीड बढ़ा देता है ताकि लूफी उसमें डूब जाए कहानी फिर से 10 साल पीछे जाती है जब माकीनों की दुकान पर वही बदमाश लुटेरे आ जाते हैं जिन्नोंने शैंक लुटेरों का बॉस माकीनों से बत्तमीजी करता है और लुफी को मारने की धमकी भी देता है लेकिन तभी शैंक्स यहां आ जाता है और लुटेरों से भाग जाने को कहता है लेकिन उल्टा लुटेरे शैंक्स पर ही हमला कर देते हैं जिसके जवाब में शैंक्स की टोली अ लूफी को मार नहीं वाला था लेकिन तभी वहाँ एक समुद्री मॉंस्टर आ जाता है जिसे लॉड ओफ दे कोस्ट कहते हैं वो मॉंस्टर लुटेरों के बॉस को खा जाता है और लूफी समुद्र में गिरकर डूबने लगता है पर तभी शैंक्स वहाँ आकर लूफी को प लाता है कि शैंक्स का लेफ्ट हैंड उस मॉंस्टर ने खा लिया है और ये देखकर लूफी को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगता है लेकिन शैंक्स को इस बात की खुशी थी कि लूफी को कुछ नहीं हुआ प्रेजन टाइम में हम लोग देखते हैं कि लूफी अब पूरी तरीके से पानी में डूप चुका है और बगी उसकी टोपी के साथ खेल रहा था जिससे लूफी को बहुत गुसा आ रहा था वहीं दूसरी तरफ कबाजी चाकूओं से जोरो को डराने की कोशिश कर रहा था लेकिन जोरो को उससे बिलकुल डर ही नहीं लग रहा था अब क्योंकि नामी ने अभी तक ताला नहीं खोला था इसलिए जोरो उसे बातों में उलजाता है और बताता है कि कैसे लूफी ने उसकी सोच बदल दी है और जोरो को लूफी के प्लांस पर नहीं बलकि लूफी पर भरोसा है ये सुनकर कबाजी हसने लगता है तबी पीछे स नामी उसे लात मार कर जोरो के पास फैंक देती है और जोरो अपनी मजबूत पकड़ से कबाजी को बेहोश कर देता है जिसके बाद जोरो और नामी दोनों ही तयार हो जाते हैं बाकी पाइरेट्स को मार कर लूफी को बचाने के लिए नामी अपने वेपन से कांच के पिंजरे को तोड़ देती है जिससे लूफी बहार आजाता है और तब तक जोरो ने बगी के सारे लुटेरों को मार दिया था लूफी के बाहर निकलते ही उसे खासी आने लगती है और खासी के साथ ही ग्रैंड लाइन का नक्षा भी बाहर निकलाता है जिसे देखकर बगी बहुत खुश होता है जोरो बिना टाइम वेस्ट किये बगी पर हमला करता है लेकिन बगी के चौप चौप फूरूट की वज़े से उसे काटना नामूमकिन है बगी अपनी पूरी आपसों में डालने लगते हैं और नामी उन्हें लॉक कर देती है और इस तरह आखिर में बगी की सिर्फ गरदन हाथ और पैर ही बचते हैं आखिर में लूफी कहता है कि वो लुटेरों का राजा बनकर ही रहेगा ये कहते हुए वो बगी के सिर को बहुत ही दूर फैंक दे यहां से जाने से पहले ये लोग सभी बंदी बने लोगों को भी आजाद कर देते हैं जिसके बाद हम देखते हैं कि मरीन बेस में वाइस एड्मिरल गार्प कैप्टन मॉर्गन को सभी के सामने सजा सुना देता है लूफी से हारने की वज़े से नहीं बलकि मरीन्स को गलत परीके से लीड करने और करप्शन की वज़े से गार्प सभी नए मेंबर्स की एक फॉज बनाता है और लूफी को ढूणने निकल पड़ता है ताकि सभी पाइरेट्स को पता चल सके कि मरीन्स से उलजना भारी पड़ेगा और उस नई फॉज का एक मेंबर को भी भी है दू शेंक्स लूफी के गाउं को छोड़ कर जा रहा था तब वो लूफी से आखरी बार मिलता है शेंक्स बताता है कि लूफी उसे सबसे ज़ादा याद आएगा लूफी अब समझ चुका था कि शेंक्स उसे अपने साथ क्यों नहीं ले जाना चाहता क्योंकि वो कमजोर है और तैयार नहीं है। लूफी शैंक्स से वादा करता है कि वो भी शैंक्स की तरह एक बहतरीन और हमेशा साथ निभाने वाली टोली बनाएगा और वन पीस को ढूंड कर पारेट्स का राजा बनेगा। शैंक्स ये सुनकर इमोशनल हो जाता है। और अपनी सबसे कीमती चीज या आज तक शैंक्स ने रखी थी। फ्लेश बैक के खत्म होते ही हम देखते हैं कि नामी ने उस टोपी को सील कर फिर से पहले जैसा बना दिया है। जो देख लूफी बहुत खुश होता है। इसके बाद लूफी की टोली निकल पड़ती है ग्रैंड लाइन की तरफ। कुछ देर बाद नामी चुपके से किसी को कॉल करके उसे बताती है कि ग्रैंड लाइन का नक्षा उसके पास है। यानि कि नामी फिर से लूफी को धोखा देने वाली है। खैर इसी के साथ एपिसोड दो खत्म हो जाता है। दोस्तों आपको ये एपिसोड कैसा लगा। पिर भी जरूर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे बहुती जल्द अगले वीडियो के साथ शुक्रिया।